आज आप जानेंगे एक ऐसे पक्षी के बारे में जो प्रातःकाल सबसे पहले या कहें तो ब्रह्म मुहूर्त में सबसे पहले बोलने वाला पक्षी है। नमस्कार, मैं pradeep shukla आपका स्वागत करता हूं एक बार फिर से। आज आप जानेंगे Oriental magpie Robin के बारे में। इसे दहियर, दहियल, काली सुई चिड़िया, कहीं कहीं ठाकुर चिरैया, ग्वालिन, दयाल या राम चिरैया भी कहते हैं। संस्कृत में इसे कालकंठ या श्रीवद भी कहते हैं। इसका जूलॉजिकल नेम Capsychus saularis है और ये फैमिली मस्सीकैपिडी को बिलोंग करता है। ट्रॉपिकल सदर्न एशिया में पाया जाने वाला यह पक्षी पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में बड़े आसानी से हर जगह मिल जाता है। यह ज़मीन की सतह के आसपास अक्सर दिखता है। मेल यानी कि नर जो होता है उसका अपर पार्ट, हेड, थ्रोट वो ब्लैक होता है, जबकि अंडर पार्ट वाइट या सफ़ेद होता है। Female ग्रेस ब्लैक कलर की होती है। मेल व female दोनों ही अपनी पूंछ को ऊपर की तरफ उठाते हैं और एक झटके से नीचे गिरा देते हैं। इसकी लंबाई करीब साढ़े सात इंच की होती है। ये इसकी आप आवाज़ सुन सकते हैं। इसके भोजन की बात करें तो ये मुख्यतः इंसेक्ट्स यानी कीड़े मकोड़ों को खाती है। यह पत्थरों के बीच मुलायम घोंसला बनाती है। घोंसला घास से बना होता है जिसमें टहनी, जड़ें, ऊन, रुई, बाल आदि बिछा होता है। पत्थरों के बीच घोंसले बनाना इसकी खास बात होती है। मादा घोंसले में करीब चार से पाँच अंडे देती है और अंडों का जो इंक्यूबेशन है यानी कि जो अंडे सेने की प्रक्रिया है वो मादा अकेले ही करती है और ये करीब आठ से चौदह दिन तक चलता है। ये एक किशोर वय का magpie Robin है। IUCN रेड लिस्ट स्टेटस की बात करें तो ये लीस्ट कंसर्न की श्रेणी में है, यानी कि अभी इसकी प्रजाति को कोई खतरा नहीं है। अब कुछ और इंटरेस्टिंग फैक्ट के बारे में जान लेते हैं। तो इसका जो नीड़ काल है यानी कि ब्रीडिंग सीजन वो मार्च से जुलाई के बीच होता है। इनका जीवन काल यानी कि लाइफ स्पैन करीब दस से पंद्रह साल होता है और ये बांग्लादेश का राष्ट्रीय पक्षी भी है। उम्मीद है Oriental magpie Robin के बारे में ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताएं। नमस्कार।